इसको हमें एक्स्पें करना है तो आंसर इस हाविंग तू रीड यानि पढ़ाई के लिए समय निकालना कौन सी बुक ऐसी होती है जो हमें हसाती है आंसर इस पॉपप बुक्स यानि कॉमिक बुक्स हमें हसाती है बुक्स के थ्रू हम कौन कौन से प्लेस पर जा सकते है हम बुक्स के थ्रू जू में और फार्म को विजिट कर सकते है नहाते समय अगर हम ले जाना चाहें तो हम कौन सी बुक्स लेकर जा सकते हैं जो बुक्स होती है वो हम बात के समय ले जा सकते हैं हमें बहुत सारी बुक्स चूज करने के लिए कहां से मिल सकती है The answer is, we can get many books to choose from the bookshop or from the library Okay, हमें library से या फिर bookshop से बहुत सारी books चूज करने के लिए मिल सकती है Next question is, what is a book full of words called? एक ऐसी book जो words से full होती है, वो क्या कहलाती है? Answer is, a book full of words is called dictionary, वो book dictionary कहलाती है Next is, explain hairy scaries, पोयम में एक वर्ड आया था, hairy scaries, तो इसका क्या मतलब होता है? उसको explain करना है इसका मतलब होता है, causing fear, यानि वो चीज जो हमारे अंदर डर पैदा कर दे Next is, apart from a bookshop, where else are books kept? Bookshop के अलावा, books कहां पर रखी जा सकती है The answer is, books are kept in the library Books हमें, bookshop के अलावा, library में भी मिल सकती है Okay student, so do this work in your notebook and also learn Thank you